नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं RPS समाचार तो चलिश्वाइब करते हैं आज की मुख्य खबर से उन्नाओं में दो बाइकों की भिडंद, युवक्की मौत, तीन घायर, बहन और दोस्त के साथ लखनो जाते समय हादसा लखनो बांगर मौ मार्ग पर आसीवन थाना शेतर में रविवार शाम एक गंबीर सड़क हाथसा हुआ जिसमें भाई बहन समेच चार लोग घायल हो गए घायलों को तुरंत मियागंच अस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने दोग की हालत गंबीर बता कर उन्हें जिला अस्पताल रिफर कर दिया जिला अस्पताल पहुचने पर एक व्यक्ती की उपचार के दौरान मौत हो गई पुलिस ने शेफ को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया 24 पुर्थाना चेत्र के लिन्हा गाउं निवासी गौरफ सिंग अपनी बहन ललता और साती जिया के साथ लखनों की ओड जा रहे थे जब वे मलहौली सरदार नगर गाउं के पास पहुचे तभी सामने से आ रहे बाइक चालक संदीप निवासी इनायत पुरबर्रा ने ओवर टेक करने की कोशिश की इस कोशिश में दोनों बाइकों की टकर हो गई जिससे सभी लोग घायल हो गए चन्डीगर में करता था मजदूरी गायलों को तुरंद मिया गंज अस्पिताल में भरती कराया गया हालत नाजुक होने के कारण गौरब और संदीप को जिला अस्पिताल रेफर कर दिया गया जिला अस्पिताल में इलाज के दौरान संदीप की मौत हो गई मौत की खबर मिलते ही परिवार में शोक की लहर दौर गई मेदक संदीब चंडीगर में मजदूरी करता था और चार भाईयों में सबसे छोटा था उसके दो छोटी बेटिया अवनी और अनन्या है पलिस ने शेफ को पोस्माटम के लिए भेज दिया और मामले की गहनचाच शुरू कर दी है परिवार के लोगों ने आरोप लगाया कि संदीब को उसके साथ ही जबरन ले गए थे पलिस मामले की तहकीकात कर रही है और दोशियों के खिलाफ कारवा ही की जाएगी खबरों में अब तक लिए बस इतना ही मिलते हैं आईसे ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखते रखें और पीए समाचार